नमस्कार, मैं Dushyant Singh adhyayan adda यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एक बहुत अच्छे कोट के साथ आज की क्लास की शुरुआत करेंगे। किसी ने खूब कहा है कि घर बनने में समय नहीं लगता, लेकिन अगर किसी को महल बनाना है तो उसमें समय लगता है। धीरे धीरे ही सही हम अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। आज की इस वीडियो के साथ में एनसीईआरटी geography की जो तीसरी बुक है क्लास एट की, वो समाप्त हो जाएगी। फिर आगे की चीज़ों की तरफ देखेंगे। UPPCS 2023 के प्रीलिम से पहले पहले मेरी कोशिश ये रहेगी कि एनसीईआरटी के जितनी भी विषय हैं वो आपको कंप्लीट करा दी जाएं और UPPCS 2023 के लिए जितनी भी अन्य चीज़ों की आवश्यकता होगी, अदर स्टडी मटेरियल की आवश्यकता होगी, वो भी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराता रहूँगा। आज का हमारा चैप्टर है चैप्टर नंबर सिक्स, क्लास एट का ये लास्ट चैप्टर है मानव संसाधन, जिसको हम कहते हैं human resources. हालांकि प्रीवियस क्लासेस में हमने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा है कि संसाधन क्या होते हैं, रिसोर्सेज क्या होती हैं, मानव संसाधन किसे कहते हैं, मानव को संसाधन का दर्जा क्यों दिया गया है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम पिछली क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं। फिर भी यहाँ पर इसको और अच्छी तरीके से समझेंगे। क्लास एट्थ की geography का चैप्टर नंबर सिक्स ये कहता है कि किसी भी देश के जो लोग होते हैं, किसी भी देश के जो नागरिक होते हैं, उस देश के लिए सबसे बड़े संसाधन होते हैं, सबसे बड़ी रिसोर्स होते हैं। क्यों होते हैं? अब देखिए, जो संसाधन आप देखते हैं अपनी प्रकृति में चारों तरफ आपको जो रिसोर्सेज दिखाई देती हैं, उन रिसोर्सेज की अवस्थिति इस पृथ्वी पर बहुत पहले से थी, ठीक है, काफ़ी पहले से, काफ़ी पुराने समय से ये सारी चीज़ें विद्यमान थी। लेकिन इन चीज़ों का उपयोग किसी दूसरी चीज़ में भी किया जा सकता है या अपने मानव जीवन में जो हमारी आवश्यकताएं होती हैं उनके लिए किया जा सकता है। इस चीज़ का पता लगाने का कार्य किसने किया? मनुष्य ने किया। तो मनुष्य एक तरह से हम कह सकते हैं सबसे बड़ा संसाधन है, क्योंकि जो संसाधन है उनकी उपयोगिता के बारे में जानने का प्रयास, बताने का प्रयास, उनके अनुप्रयोग के बारे में मनुष्य ने ही पता लगाया। तो मनुष्य ही किसी भी देश के लिए सबसे बड़ा रिसोर्स होता है, सबसे बड़ा संसाधन होता है। मानव संसाधन ही अंतिम संसाधन है। अंतिम संसाधन कैसे? अगर मनुष्य ही खत्म हो गया तो ये संसाधनों का क्या होगा, इन संसाधनों का अनुप्रयोग कैसे होगा, इन संसाधनों का हम अपने दैनिक जीवन में किस तरीके से उपयोग कर पाएंगे, ये सारी चीजें बिल्कुल असंभव हो जाएंगी। तो मानव संसाधन यानी human resource ये सबसे बड़ा संसाधन है और सबसे अंतिम संसाधन भी इसको कहा जा सकता है। स्वस्थ, शिक्षित और अभिप्रेरित लोग, यानी लोग अगर स्वस्थ रहेंगे, लोग अगर एजुकेट हैं, शिक्षित हैं, पढ़े लिखे हैं, अभिप्रेरित हैं, उनके अंदर काम करने की प्रेरणा है, तो वो अपनी जो भी नीड्स होती हैं, आवश्यकता होती हैं, उसके अनुरूप अपने जो भी रिसोर्सेज होते हैं आसपास उनका विकास करते हैं और उनको अपने दैनिक जीवन में प्रयोग करते हैं। भारत सरकार के अधीन एक मंत्रालय है जिसका नाम है मानव संसाधन मंत्रालय। इसका निर्माण किया गया था 1985 में, 1985 में। और इसका उद्देश्य क्या था मानव संसाधन मंत्रालय के निर्माण का? ये लोगों के कौशल, जो लोगों का स्किल होता है काम करने की, उनकी जो कह सकते हैं कैपेबिलिटी होती है, उसको डेवलप करने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए इसका निर्माण किया गया था। इसके अलावा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, ये जो कि 2015 में स्टार्ट करी गई थी, जो हमारे देश का यूथ है, जो हमारे देश का युवा है, उसकी स्किल को मजबूती मिले, वो अच्छी अच्छी चीज़ें बनाने में दक्ष हो सके, तो 2015 में इस योजना की शुरुआत की गई थी। एक करोड़ भारतीय युवाओं को 2016 से 2020 तक प्रशिक्षित करने का इसका उद्देश्य था। आगे देखते हैं जनसंख्या का वितरण। भूपृष्ठ जिस पर भूपृष्ठ जो होता है, यानी पृथ्वी की जो सतह है, पृथ्वी का जो भूपृष्ठ है, उस पर जिस प्रकार से लोग फैले हैं उसे क्या कहते हैं? जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप। जनसंख्या का क्या कह सकते हैं इसको? डिवाइडेशन, जनसंख्या का वितरण। तो विश्व की जो टोटल पॉपुलेशन है उसका 90 प्रतिशत से अधिक भाग, ठीक है, पूरे विश्व की जनसंख्या का 90 प्रतिशत से ज्यादा भाग भूपृष्ठ के लगभग 30 प्रतिशत भाग पर निवास करता है। विश्व की 90 प्रतिशत जनसंख्या, विश्व के 90 प्रतिशत लोग पृथ्वी के जो भूपृष्ठ है उस भूपृष्ठ के लगभग 30 प्रतिशत हिस्से पर निवास करते हैं। अगर जनसंख्या वितरण को देखा जाए तो जैसे विषुवत वृत्त होता है, जैसे यहाँ पर मैं आपको और समझाता हूँ, जैसे विषुवत वृत्त है, विषुवत वृत्त के उत्तर में, ठीक है, दक्षिण की अपेक्षा ज्यादा लोग निवास करते हैं विषुवत रेखा के उत्तरी भाग में। ये जो इसका जो हिस्सा है, ठीक है, इसको मैं डार्क कर रहा हूं, इस हिस्से में दक्षिणी भाग की अपेक्षा ज्यादातर लोग निवास करते हैं। आप ग्लोब देखेंगे या वर्ल्ड का मैप देखेंगे तो आप उसमें देखेंगे कि जैसे एशिया महाद्वीप भी विषुवत वृत्त के कहाँ है, उत्तर में है। यूरोप भी विषुवत वृत्त के उत्तर में है, और उत्तरी अमेरिका जो है ये भी विषुवत वृत्त के उत्तर में है। इसके अलावा आपका यूरोप हो गया, एशिया हो गया और आपका उत्तरी अमेरिका हो गया, इन महाद्वीपों में विश्व की अधिकतम जनसंख्या निवास करती है। दक्षिण की तरफ इसे ऑस्ट्रेलिया है, वो देश भी है और एक महाद्वीप भी है, तो उसमें बहुत ज़्यादा जनसंख्या नहीं है। तो ज़्यादातर जनसंख्या का वितरण देखें तो विषुवत वृत्त के उत्तर में ही इसका फैलाव है। विश्व की जो टोटल पॉपुलेशन है उसका लगभग तीन चौथाई हिस्सा एशिया और अफ्रीका में रहता है, ठीक है। विश्व की जितनी भी पॉपुलेशन है उसका तीन चौथाई हिस्सा, लगभग 75% भाग पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन का एशिया और अफ्रीका महाद्वीप में है। विश्व की 60% जनसंख्या केवल 10 देशों में है। विश्व की 60% जनसंख्या केवल 10 देशों में है और वो 10 देश कौन से हैं? China, India, USA, Indonesia, Brazil, Pakistan, Bangladesh, Nigeria, Russia और जापान। इन 10 देशों में विश्व की 60% के लगभग जनसंख्या निवास करती है, ठीक है। देखिए एनसीईआरटी में ये एक चित्र दे रखा है, इस चित्र की सहायता से आप समझ सकते हैं। पहले मैं आपको नीचे ले चलता हूं। जैसे ये जो कलर है, ठीक है, जो ऑरेंज कलर है ये एशिया में रहने वाले लोगों को प्रदर्शित कर रहा है। ये वाला कलर यूरोप में रहने वाले लोगों को प्रदर्शित कर रहा है। ये कलर आपका अफ्रीका में जो लोग रहते हैं उनको प्रदर्शित कर रहा है। मध्य व दक्षिण अमेरिका में रहने वाले लोगों को ब्लू कलर से दिखाया गया है। रेड कलर से जो है उत्तरी अमेरिका में जो लोग रह रहे हैं उनको दिखाया गया है। और ग्रीन कलर से ओशनिया जो है यानी न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और प्रशांत महासागरीय क्षेत्र जो है वहां पर जो लोग रहते हैं उनको दिखाया गया है। तो इसमें आप देखेंगे कि देखिए ज़्यादातर कलर आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा ज़्यादातर कलर आपको जो दिखाई दे रहा है ये जो है ये एशिया महाद्वीप के लोगों का है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या एशिया महाद्वीप में है, ठीक है, क्योंकि एशिया महाद्वीप में ही विश्व के जो दो सबसे जनसंख्या वाले देश हैं, चाइना और आपका इंडिया, ये एशिया महाद्वीप में ही है। तो ये आप जनसंख्या के वितरण को यहाँ से समझ सकते हैं, ठीक है। महाद्वीपों के अनुसार विश्व की जनसंख्या का जो वितरण है वो यहाँ पे दिखाया गया है। जनसंख्या घनत्व क्या होता है, यानी पृथ्वी पृष्ठ के प्रति इकाई क्षेत्र में, प्रति यूनिट एरिया में जो लोग रहते हैं उनको कहते हैं हम जनसंख्या घनत्व। विश्व का पूरा अगर देखा जाए औसत जनसंख्या घनत्व तो एक वर्ग किलोमीटर में, एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में लगभग इक्यावन व्यक्ति जो है पूरे विश्व में रहते हैं, ठीक है। ये विश्व का जनसंख्या घनत्व है। जनसंख्या घनत्व को और बढ़िया तरीके से समझें तो मैं आपको बताऊं कि एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में, यानी एक किलोमीटर लंबा और एक किलोमीटर चौड़ा, ठीक है, एक किलोमीटर लंबा एक किलोमीटर चौड़ा ये क्षेत्र है, इसको ऐसे करके मैं मिला दूं तो इस क्षेत्र में जितने लोग रहेंगे वो उस क्षेत्र का या उस देश का क्या कहलाएगा, जनसंख्या घनत्व कहलाएगा। तो इसी तरीके से एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में अगर पूरे वर्ल्ड का एवरेज निकाला जाए तो लगभग इक्यावन व्यक्ति रहते हैं और भारत का प्रति वर्ग किलोमीटर जो जनसंख्या घनत्व है वो तीन सौ बयासी है, यानी एक किलोमीटर एक वर्ग किलोमीटर के एरिए में भारत में जो रहने वाले लोग हैं वो लगभग तीन सौ बयासी हैं। तो तीन सौ बयासी जो है भारत का क्या है, जनसंख्या घनत्व है। ये जनसंख्या है मिलियन में, हालांकि जनसंख्या के आंकड़े जो है बदलते रहते हैं। अब कुछ दिन पहले एक रिपोर्ट भी आई थी जिसमें यह कहा गया था कि आने वाले समय में जो भारत है वो चीन से जनसंख्या के मामले में आगे निकल जाएगा। तो यहाँ पर इस डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे चीन की जो जनसंख्या है लगभग चौदह सौ मिलियन के आसपास है, भारत की जनसंख्या लगभग बारह सौ मिलियन के आसपास है। यूएसए की जो जनसंख्या आप देखेंगे दो सौ मिलियन से कुछ अधिक है, ठीक है। इंडोनेशिया की भी लगभग थोड़ी सी इतनी ही है यूएसए के बराबर, यूएसए से थोड़ी ज़्यादा ही है। ब्राज़ील की जनसंख्या लगभग दो सौ मिलियन से थोड़ा सा कम है। इसी तरीके से पाकिस्तान की जनसंख्या, बांग्लादेश, नाइजीरिया, इन देशों की जनसंख्या को मिलियन में यहाँ पर दर्शाया गया है, ठीक है। ये विश्व की सबसे घनी आबादी वाले देश हैं जिन देशों के नाम आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, चीन, Bharat, USA, Indonesia, Brazil, Pakistan, Bangladesh, Nigeria, रूस, जापान, ठीक है। ये घनी जनसंख्या वाले देश हैं। घनी जनसंख्या मतलब जहां पर जनसंख्या घनत्व लोगों का अधिक है। सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ मिलता है? दक्षिण मध्य एशिया, पूर्वी एशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया में, ठीक है, जो सबसे ज्यादा घन आ, कह सकते हैं जनसंख्या घनत्व वाले क्षेत्र हैं। अब जनसंख्या किसी जगह पर कम है, किसी जगह पर ज़्यादा है, ठीक है, किसी जगह पर घनी है, किसी जगह पर विरल आबादी है। ये जनसंख्या का वितरण होता है और इस वितरण को कौन-कौन सी चीज़ें प्रभावित करती हैं, मतलब किसी जगह पर लोग कम रह रहे हैं, किसी जगह पर लोग ज़्यादा रह रहे हैं, ये किस पर डिपेंड करता है, इसके अलग-अलग कारक हैं। जैसे स्थलाकृति पर डिपेंड करेगा, जलवायु पर डिपेंड करेगा, जल की उपलब्धता पर डिपेंड करेगा और खनिज क्षेत्रों पर ये जो है डिपेंड करता है कि किसी पार्टिकुलर देश में या किसी पार्टिकुलर स्थान पर कितनी जनसंख्या निवास करती है। जैसे स्थलाकृति है तो गंगा के जो मैदान है वह विश्व के सबसे घनी आबादी वाले क्षेत्र हैं।
ठीक है, क्योंकि ये समतल मैदान है, यहाँ पर कृषि से जुड़ी हुई क्रियाएं होती रहती हैं, कृषि के लिए यहाँ पर अनुकूल जलवायु दशाएं हैं, समतल भूमि है, पानी की उपलब्धता है, उपजाऊ भूमि है, तो यहाँ पर लोग ज़्यादा रहेंगे क्योंकि इन पर यहाँ के जो भी रिसोर्सेज हैं वो उनका इस्तेमाल जो है वहाँ के लोग आसानी से कर सकते हैं। जबकि अगर एंडीज पर्वत श्रृंखला के आसपास के क्षेत्रों को देखें, आल्प्स पर्वत श्रृंखला है या हिमालय पर्वत श्रृंखला, ओवरऑल हम कहें जो पहाड़ी क्षेत्र हैं या पर्वतीय क्षेत्र हैं, वहाँ पर जो लोगों का जनसंख्या है वो बहुत कम पाई जाती है, तो इनको हम कहते हैं विरल बसे क्षेत्र, मतलब दूर दूर यहाँ पर जो है लोगों का आवास या निवास पाया जाता है। जलवायु की दृष्टि से अगर देखें तो भारत में गंगा और ब्रह्मपुत्र, ठीक है, चीन में ह्वांग ही, चांगजियांग तथा मिस्र में नील नदी के जो उपजाऊ मैदान हैं, ठीक है, ये हमारी जो भी नदी घाटी का क्षेत्र होगा, नदियां जहां से होकर बहेंगी वो जनरली एरिया कैसा माना जाएगा, उपजाऊ कृषि के क्षेत्र से, ठीक है। तो गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान, चीन में ह्वांग हो या चांगजियांग का मैदान, मिस्र में नील नदी के जो मैदान है वो काफ़ी उपजाऊ हैं और इनके उपजाऊपन के कारण ही यहाँ पर लोग जो है वो ज़्यादा संख्या में निवास करते हैं। जल की देखें तो विश्व की जो नदी घाटियाँ हैं वो ज़्यादा घनी बसी हुई हैं, जबकि मरुस्थल वाले जहाँ पर जल की उपलब्धता ही नहीं है, सहारा का मरुस्थल या विश्व के जितने भी मरुस्थलीय क्षेत्र हैं, रेगिस्तानी क्षेत्र हैं, वहाँ पर जनसंख्या का अभाव पाया जाता है, जनसंख्या बहुत कम संख्या में पाई जाती है। अब अगला कारक है आपका खनिज। जहाँ पर खनिज निक्षेप ज़्यादा होंगे, खनिज निक्षेप ज़्यादा होंगे तो वो क्षेत्र अधिक बसे हुए मिलेंगे। कारण क्या है इसके पीछे, जहाँ पर खनिज ज़्यादा होंगे तो वहाँ पर इंडस्ट्रियल एरिया होगा, मतलब औद्योगिक क्षेत्र होगा। औद्योगिक क्षेत्र होगा तो लोगों को क्या अपनी जीविका चलाने के लिए वहाँ पर क्या मिलेगा, रोजगार मिलेगा। तो इस वजह से वो क्षेत्र जो होते हैं वो ज़्यादा बसे हुए होते हैं, अधिक घने बसे हुए क्षेत्र होते हैं। इसके अलावा जनसंख्या वितरण को प्रभावित करते हैं सामाजिक कारक, सांस्कृतिक कारक और आर्थिक कारक। सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक कारण जनसंख्या वितरण को कैसे प्रभावित करते हैं उनको देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं सामाजिक कारकों के बारे में। सामाजिक कारक कैसे होते हैं कि अगर किसी स्थान पर आवास की व्यवस्था अच्छी है, रहने के अच्छे साधन हैं, शिक्षा की व्यवस्था है, स्कूल्स हैं, ठीक है, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, इसके अलावा स्वास्थ्य की उच्च कोटि की सुविधाएं हैं, अस्पताल मौजूद हैं, डॉक्टर्स मौजूद हैं, तो अगर इस तरह की सुविधाएं अगर किसी जगह पर मिलेंगी तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पर लोग ज़्यादा निवास करेंगे। तो जैसे पुणे वगैरह या जो कह सकते हैं, ये पुणे जो एग्जाम्पल दे रखा है ये एनसीईआरटी में दे रखा है, इस वजह से मैंने यहाँ पर इसको डाल दिया है। तो जैसे पुणे हो गया और कह सकते हैं कि जो भी विकसित सिटीज़ हैं, जो भी महानगरीय क्षेत्र हैं, वहाँ पर अच्छे आवास मिलते हैं, शिक्षा की व्यवस्था अच्छी होती है, स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी मिलती हैं, तो वो जो महानगरीय क्षेत्र हैं वो अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं। सांस्कृतिक कारकों की देखें तो धर्म और सांस्कृतिक महत्ता वाले स्थान हैं, जैसे वाराणसी है, उसका भारतीय संस्कृति में एक अपना अलग स्थान है। यरूशलेम है जिसका आ, कह सकते हैं।
धार्मिक रूप से जुड़ा हुआ ये भी एक स्थान है, वेटिकन सिटी है। तो ये क्या है, धर्म और संस्कृति को रिप्रेजेंट करने वाले स्थान हैं, तो यहाँ पर भी लोग जो है ज़्यादा रहते हैं। ये चीज़ें, ये जगहें जो हैं वो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। आर्थिक कारणों की बात करें तो आर्थिक कारक मतलब जहाँ पर इंडस्ट्री ज़्यादा होंगी, उद्योग धंधे ज़्यादा होंगे तो लोगों को रोज़गार मिलेगा, तो उस स्थान पर भी लोगों की जनसंख्या में वृद्धि देखी जा सकती है, वहाँ पर भी लोग जो है ज़्यादा संख्या में निवास करते हैं। जैसे जापान में ओसाका जो है ये बहुत अच्छा क्षेत्र है उद्योगों की दृष्टि से, जिसके बारे में हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था। भारत में मुंबई जो है, यहाँ पर भी बहुत सारे उद्योग हैं, बहुत सारी इंडस्ट्री हैं, अलग-अलग तरह के काम यहाँ पर लोगों को मिल जाते हैं। तो ये जो क्षेत्र हैं वो कैसे हैं, घने बसे हुए क्षेत्र हैं। जनसंख्या परिवर्तन देखें, इस पर एक नज़र डालते हैं। एक निश्चित अवधि के दौरान, एक निश्चित समयांतराल के दौरान लोगों की संख्या में जो चेंजेस होते हैं, परिवर्तन होते हैं, उसको हम जनसंख्या परिवर्तन कहते हैं। थोड़ा पीछे चलते हैं और जानते हैं कि 1880 तक, सॉरी 1800 तक विश्व की जनसंख्या जो थी वो बहुत धीरे-धीरे बढ़ रही थी। 1804 में जो विश्व की जनसंख्या थी लगभग एक अरब हो चुकी थी, एक अरब पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन हो चुकी थी। 1804 के बाद में लगभग 150 वर्षों के बाद, 150 वर्षों के बाद 1959 में ये जनसंख्या जो थी ये 3 अरब हो गई, ठीक है। 150 वर्षों में, यानी 150 वर्षों में जो 1804 में जनसंख्या थी 1 अरब, वो 3 गुना हो गई, 3 अरब हो गई। तो एकदम से, मतलब एक कम समयावधि में जनसंख्या का इतने बड़े लेवल पर बढ़ना, उसको क्या कहा जाता है, जनसंख्या विस्फोट कहा जाता है। 1999 में यह जनसंख्या लगभग 6 अरब हो गई, ठीक है। तो इसके पीछे रीजन क्या था कि उन्नीस सौ उनसठ में 3 अरब जनसंख्या थी और 1999 में जो जनसंख्या थी वो 6 अरब हो गई। तो क्या था, क्योंकि खाद्य आपूर्ति बहुत अच्छी तरीके से इस समय तक होने लगी थी, मतलब लोगों को खाने पीने की सुविधाएं अच्छी मिल रही थी। इसके कारण जो हमारा इस, इसके अलावा जो मेडिकल क्षेत्र था वो भी उसमें डेवलपमेंट हुआ था, सुधार हुआ था, औषधियों की व्यवस्था हुई थी, अस्पताल खुले थे, ठीक है, प्राइम प्राथमिक जो कह सकते हैं आपके अस्पताल होते हैं उनकी व्यवस्था हुई थी। तो उसके कारण जो आपकी डेथ रेट थी, मृत्यु दर थी, वो कम होती चली गई और जन्म दर अधिक होती चली गई, ठीक है। जब मृत्यु दर कम होगी यानी लोग कम मात्रा में उनका डेथ होगा और ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा संख्या में लोगों का जन्म होगा, बच्चों का जन्म होगा, तो जनसंख्या स्वाभाविक रूप से वहाँ पर बढ़ेगी। अब कुछ टर्म हैं अलग-अलग जो अक्सर करके आते रहते हैं और जिनके बारे में हमको पता रहना चाहिए कि जन्म दर क्या होती है। यानी 1000 व्यक्तियों पर, प्रति 1000 व्यक्तियों पर जो जीवित जन्म होते हैं, जीवित जन्म, यहाँ पर ध्यान रखें, जन्म दर का मतलब है जीवित जन्म, ठीक है। प्रति 1000 व्यक्तियों पर जीवित जीवित जन्म या फिर कह सकते हैं पैदा होने वाले बच्चों की संख्या, जीवित पैदा होने वाले बच्चों की संख्या जो होती है उसको हम कहते हैं जन्म दर। ऐसे ही मृत्यु दर को परिभाषित कर सकते हैं, प्रति 1000 व्यक्तियों पर मरने वाले व्यक्तियों की संख्या या मृतकों की संख्या को हम मृत्यु दर कहते हैं। प्रवास क्या होता है? किसी विशेष क्षेत्र में लोगों का आना जाना, लोग जलवायु परिवर्तन के साथ साथ या मौसम परिवर्तन के साथ साथ एक स्थान से दूसरे स्थान पर आते जाते रहते हैं, इसको हम कहते हैं प्रवास करना। जीवन प्रत्याशा, जीवन प्रत्याशा क्या होती है? ऐसे वर्षों की संख्या जिसमें औसत व्यक्ति के जीवित रहने की आशा की जा सकती है। मतलब कोई व्यक्ति कितने समय तक जीवित रहेगा उसका एक प्रेडिक्शन करना, वो जीवन प्रत्याशा होती है, ठीक है। प्राकृतिक वृद्धि दर किसे कहते हैं? किसी देश की जो जन्म दर होती है और मृत्यु दर, जन्म दर मृत्यु दर अभी हमने देखा, तो जन्म दर और मृत्यु दर के बीच का जो डिफरेंस होता है, अंतर होता है, उसको कहते हैं प्राकृतिक वृद्धि दर। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर किसी देश की प्राकृतिक वृद्धि दर का तीव्रता से क्या होगा, उसमें वृद्धि होगी, प्राकृतिक वृद्धि दर जो है वो तीव्रता से अगर बढ़ेगी तो वहां पर क्या होगा, जनसंख्या वृद्धि ज्यादा होगी। तो जनसंख्या वृद्धि का एक मुख्य कारण क्या माना जा सकता है? प्राकृतिक वृद्धि दर में तीव्रता से वृद्धि, ठीक है। आप्रवास किसको कहते हैं? आप्रवास, आप्रवास कहते हैं जब व्यक्ति किसी नए देश में आता है। जैसे मान के चलिए हमारे देश में बहुत सारे अलग-अलग देशों से लोग आने लग जाएं, ठीक है, किसकी तलाश में? रोजगार की तलाश में, या उनको कोई भी यहाँ पर मौके मिल रहे हैं, अपॉर्चुनिटी मिल रही है, उनको पाने के लिए, उनको प्राप्त करने के लिए लोग जब एक देश से दूसरे देश में आते हैं, मतलब जैसे मैं कहूँ कि हमारे देश में अन्य देशों से लोग आएँ रोजगार के लिए, नौकरी के लिए या किसी भी चीज़ के लिए, और यहाँ पर ही रहने लग जाएं, तो उनको क्या कहेंगे कि आप्रवास हो रहा है, देश में आप्रवास हो रहा है। उत्प्रवास का मतलब है कि जैसे हम, हम भारत में रहते हैं और भारत के लोग जो है रोजगार की तलाश में या किसी अन्य चीज़ की तलाश में या कह सकते हैं निवास के लिए अन्य देशों की तरफ अपना रुख करें, दूसरे देशों में जाएं, तो उस चीज़ को, उस घटना को क्या कहा जाएगा? उत्प्रवास कहा जाएगा। तो जनरली उत्प्रवास में क्या होता है, एक व्यक्ति अपने देश को छोड़ता है, आप्रवास में अपने देश में दूसरे देशों से व्यक्ति आते हैं, ठीक है। तो आप्रवास उत्प्रवास आपकी समझ में आ गया होगा। नोट यहाँ पर देखते हैं, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया, यहाँ ये दो ऐसे देश हैं जहाँ पर आप्रवास के द्वारा जनसंख्या बढ़ी है। जैसे आपने देखोगे यूएसए में बहुत सारे भारतीय रहते हैं, बहुत सारे इंजीनियर्स जो है नौकरी की तलाश में वहाँ पर जाते हैं और नौकरी करते हैं। यूएसए में जो उच्च कोटि के डॉक्टर्स हैं वो भी इंडिया के हैं, उच्च कोटि के साइंटिस्ट जो हैं वो भी वहाँ पर काम कर रहे हैं। तो यूएसए और ऑस्ट्रेलिया जो दो ऐसे देश हैं जहाँ पर आप्रवास के द्वारा जनसंख्या में वृद्धि हुई है। इसके विपरीत जो सूडान कंट्री है, सूडान देश जो है, यहाँ क्योंकि जो भी भौतिक आवश्यकताएं हैं, रोजगार के अवसर हैं लोगों के लिए कम हैं और कहीं ना कहीं जीवन यापन के लिए जो ज़रूरी स्थितियाँ होती हैं, ज़रूरी कंडीशंस होती हैं, वो यहाँ पर उतनी मात्रा में जनरेट नहीं हो पा रही हैं। इस वजह से सूडान के लोग अन्य देशों की तरफ रुख कर रहे हैं, सूडान के लोग अन्य देशों की तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, उत्प्रवास हो रहा है, क्योंकि लोग यहाँ सूडान को छोड़ रहे हैं, दूसरे देशों में जा रहे हैं। तो उत्प्रवास के कारण सूडान जैसी कंट्रीज में क्या हुआ है, जनसंख्या में कमी हुई है। अब बात करते हैं जनसंख्या के संतुलन की, जनसंख्या के बैलेंस की। ये तीन डायग्राम आपको दिख रहे हैं, बड़ी आसानी से यहाँ पे आप समझ सकते हैं। जनसंख्या वृद्धि यानी ये एरो आपको दिख रहा है ऊपर की तरफ उठता हुआ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है जब जन्म दर अधिक होगी और मृत्यु दर कम होगी, लोग ज्यादा संख्या में जन्म लेंगे, कम संख्या में मरेंगे, तो क्या होगा, जनसंख्या बढ़ जाएगी, जनसंख्या में वृद्धि हो जाएगी। लेकिन दूसरा जो डायग्राम है वो क्या बताता है कि देखिए जनसंख्या, देखिए ये पैरेलल लाइन है, बिल्कुल पैरेलल लाइन यहाँ पे मैंने बनाई है, बिल्कुल पैरेलल लाइन। तो इसका मतलब क्या है कि जन्म दर और मृत्यु दर दोनों कैसी हैं? समान है। लोग जितनी संख्या में जन्म ले रहे हैं उतनी संख्या में ही मर रहे हैं। जनसंख्या कैसी हो जाएगी? स्थिर हो जाएगी। यहां पर देखेंगे तो ये जो एरो है नीचे की तरफ डाउनवर्ड की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब है जन्म दर अधिक है, सॉरी जन्म दर कैसी है? कम है और मृत्यु दर अधिक है। मतलब मृत्यु का पलड़ा देखेंगे आप भारी है, नीचे की तरफ झुका हुआ है। तो जन्म लोगों का कम हो रहा है, मृत्यु लोगों की ज्यादा हो रही है। कम संख्या में जन्म ले रहे हैं, ज्यादा संख्या में मर रहे हैं, क्या होगा? जनसंख्या में कमी हो जाएगी। ठीक है, अब यहां पे देखेंगे जनसंख्या वृद्धि की अलग अलग दरें। ठीक है, यहां पर जैसे ये जो है संकेत दे रखे हैं, जैसे जो ब्लू कलर है आपको दिखाई देगा, जहां जहां मैप में ब्लू कलर दिखाई देगा, तो ये क्या दिखा रहा है कि जनसंख्या की जो प्राकृतिक वृद्धि दर है वार्षिक, अगर देखा जाए, सॉरी ब्लू कलर क्या दिखा रहा है कि प्राकृतिक वृद्धि की दर है जो अति उच्च है, तीन परसेंट या उससे ज्यादा। और जो आपको ये रेड कलर दिख रहा होगा ये दिखा रहा है हाई जो वृद्धि दर है, मतलब वो अति उच्च है ब्लू वाली और ये है रेड वाली उच्च, लगभग दो से दो दशमलव नौ प्रतिशत के समथिंग। तो इसमें आप क्या करेंगे, ये जो मैप दिख रहा है इसमें आप देखेंगे सिर्फ दो ही चीजें आप देख लीजिए कि ब्लू कलर वाले जो स्थान है, ठीक है, जहां जहां आपको ब्लू कलर दिखाई दे रहा है, तो ये हैं जहां पर जनसंख्या वृद्धि यानी जो प्राकृतिक वृद्धि दर है, जन्म दर और मृत्यु दर का अंतर वो सबसे ज्यादा है, अति उच्च है। तो ये कौन-कौन से क्षेत्र हैं, आप वर्ल्ड का मैप देखिए और उसमें से इन स्थानों को पॉइंट आउट कीजिए। और इसके अलावा जो उच्च वृद्धि दर वाले हैं उन देशों को भी यहाँ से आप पॉइंट आउट कीजिए। ठीक है, जो रेड कलर वाले हैं ये कौन-कौन से क्षेत्रों में इनको दिखाया जा रहा है। ये सारी चीज़ें आपके लिए होमवर्क के लिए हैं। जनसंख्या संगठन, जनसंख्या संगठन क्या होता है? जनसंख्या की संरचना, ठीक है, जनसंख्या का स्ट्रक्चर, जैसे पुरुष और स्त्रियों की संख्या कितनी है किसी भी देश में, किसी भी देश में किसी विशेष आयु वर्ग के लोग कितने हैं, जीरो से दस जो वर्ष हैं उनकी आयु के लोग कितने हैं, छः से चौदह वर्ष की आयु के लोग कितने हैं, वृद्ध लोग जो लगभग 65 प्लस हैं वो कितने हैं, ठीक है, आश्रित वर्ग कौन सा है। तो इस तरीके से ये जनसंख्या का एक स्ट्रक्चर होता है। पुरुष और स्त्रियों की संख्या, आयु वर्ग, शिक्षित अशिक्षित व्यक्तियों की संख्या कितनी है, कितने लोग पढ़े लिखे हैं, कितने लोग निरक्षर हैं, व्यवसाय और उनकी आय का स्तर कैसा है, हेल्थ कंडीशंस कैसी हैं, इनके बारे में जो है किसी जनसंख्या के बारे में, इन चीज़ों के बारे में पता लगाना वो जनसंख्या के स्ट्रक्चर के अंतर्गत आता है। किसी भी देश की जनसंख्या संगठन का अध्ययन करने के लिए एक सबसे बढ़िया और इंटरेस्टिंग विधि होती है जनसंख्या पिरामिड, जिनको अभी हम इस क्लास में ही समझेंगे। जनसंख्या पिरामिड क्या होता है? किसी भी देश में कोई आयु वर्ग हो गया, जनसंख्या यानी पुरुष और स्त्रियों की अलग-अलग जनसंख्या का परसेंटेज, आश्रित लोग कितने हैं, उनकी संख्या, इसको बताने के लिए हम जनसंख्या पिरामिड का यूज करते हैं।
अब आश्रित में भी दो तरह के लोग होते हैं, एक युवा आश्रित होते हैं, एक वृद्ध आश्रित होते हैं। युवा भी कुछ ऐसे होते हैं भाई जो घर वालों पर डिपेंड होते हैं। जैसे अभी आप पढ़ रहे होंगे, तैयारी कर रहे होंगे, तो आप अभी खुद से तो कुछ कमा नहीं रहे होंगे, आप किस पर डिपेंडेंट हैं, घर पर डिपेंडेंट है, तो आप युवा आश्रित हैं, ठीक है। पंद्रह वर्ष के आसपास के जो लोग होते हैं। वृद्ध आश्रित जो होते हैं, जो 65 प्लस आयु के जो लोग होते हैं, पैंसठ वर्ष, जब भाई पैंसठ वर्ष का इंसान हो जाता है तो वो वृद्ध हो जाता है, वो नौकरी नहीं कर सकता, काम नहीं कर सकता, तो वो भी आश्रित होता है अपने बच्चों पर। तो युवा आश्रित यहाँ पर परिभाषित किया गया है एनसीईआरटी में कि पंद्रह वर्ष से कम आयु का जो वर्ग होता है वो युवा आश्रित वर्ग होता है, और वृद्ध आश्रित जो होते हैं वो पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के लोग होते हैं। कार्यरत आयु वर्ग मतलब जो लोग काम करने के लिए सक्षम होते हैं और काम में लगे रहते हैं। पंद्रह से पैंसठ वर्ष के लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, काम करते हैं, ठीक, किसी न किसी उद्योग में, किसी किसी फैक्ट्री में, किसी या कुछ भी जो भी काम होते हैं अपनी आजीविका चलाने के लिए वो सारे लोग करते रहते हैं, तो ये कार्यरत आयु वर्ग माना जाता है। अब जिन पिरामिड्स की बात हम कर रहे थे उनको यहाँ पर आप देखेंगे। जैसे ये जो पिरामिड आपको यहाँ पे नजर आ रहा है ये केन्या का पिरामिड है। केन्या का पिरामिड है तो आप देखेंगे ये नीचे इसका जो आधार है ये बहुत चौड़ा है। देखिए आधार कैसा है इसका, चौड़ा, और इसका जो शीर्ष है वो बहुत ही ज़्यादा संकरा होता चला गया है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जब किसी देश की जनसंख्या का जो पिरामिड होता है उसका आधार अगर चौड़ा हो और ऊपर वो तीव्रता से संकरा हुआ हो, देखिए यहाँ से बहुत तेजी से ये संकरा होता चला गया है, बहुत तेजी से संकरा होता चला गया है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर जन्म और मृत्यु दर दोनों कैसी हैं, हाई हैं। जन्म भी ज़्यादा हो रहे हैं। अब जन्म ज़्यादा हो रहे हैं तो जीरो से चार वर्ष के लोग, पाँच से नौ वर्ष के लोग, दस से चौदह वर्ष के लोग, ये जो नीचे का जो आधार है ये दिखा रहा है कि जीरो से लेकर के पंद्रह वर्ष तक के लोगों की जो आयु की जनसंख्या है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जन्म ज़्यादा हो रहा है और मृत्यु दर ज़्यादा है, मतलब जन्म दर ज़्यादा है तो नीचे का आधार चौड़ा होगा, क्योंकि नीचे जो यहाँ पर जो आपको नंबर्स दिखाई दे रहे हैं ये आयु वर्ग को दिखा रहे हैं कि कोई भी आयु वर्ग कितने साल का है। जीरो से चार वर्ष के लोग, पाँच से नौ वर्ष के लोग, दस से चौदह वर्ष के लोग, ये क्या है, आयु वर्ग को दिखा रहे हैं। तो जन्म ज़्यादा हो रहे हैं तो ये जो छोटा आयु वर्ग है ये ज़्यादा मिलेगा। अब मृत्यु ज़्यादा हो रही है तो क्या होगा, वृद्ध लोग जो हैं वो बहुत कम होते चले जाएंगे। ऊपर देखेंगे आप यहाँ से तो लगभग आप चालीस से ऊपर देखिए, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ, पचहत्तर पर जाके तो बिल्कुल छोटा हो गया है, पचहत्तर पर जाके तो बहुत कम लोग बचे होंगे यहाँ पे। तो क्या होगा, जब मृत्यु दर अधिक होगी तो वृद्धों की जनसंख्या में कमी आ जाएगी, लोग ज़्यादा एज के लोग जो होंगे वो बहुत कम मिलेंगे, वृद्ध लोग बहुत कम मिलेंगे। तो ये केन्या की स्थिति है, ये केन्या की पॉपुलेशन का पिरामिड है। भारत का पिरामिड देखें तो भारत का पिरामिड क्या दर्शाता है? देखिए भारत को क्या कहा जाता है, युवाओं का देश। आप अक्सर सुनते होंगे भारत को युवाओं का देश कहा जाता है। तो यहाँ पर क्या है, भारत के पिरामिड में अगर आप देखें तो युवा आयु वर्ग बहुत चौड़ा है। युवा आयु वर्ग जैसे अगर आप देखें यहाँ से देखें 15 से 19 वर्ष का जो आयु वर्ग है, यहाँ से लेकर के आप 40 से 44 आयु वर्ग में देखें तो बहुत बड़ी जनसंख्या इस क्षेत्र में आ रही है, ठीक है। ये जो यूथ हैं, ये इनकी संख्या यहाँ पे ज़्यादा है। शिशु मृत्यु दर कम है, क्योंकि भारत में जो मेडिकल कंडीशंस हैं वो बहुत अच्छी हो चुकी हैं। और इसके अलावा जैसे प्राथमिक जो चिकित्सालय होते हैं, प्राइमरी जो हेल्थ केयर सेंटर होते हैं, वो भी जगह जगह पर बना दिए गए हैं, तो शिशु मृत्यु दर कम हुई है। तो इस कारण से क्या है, युवा जो जनसंख्या है वो भारत की बड़ी है और कहीं ना कहीं ये मजबूत और वर्धमान श्रम शक्ति का उदाहरण है। मजबूत मतलब अगर किसी देश में युवाओं की संख्या ज़्यादा होगी तो श्रम शक्ति वहाँ पर ज़्यादा होगी, ठीक है। बढ़ती हुई, वर्धमान का मतलब है बढ़ती हुई श्रम शक्ति, ठीक है। लेबर पावर जो है वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा है। अब जैसे जापान को देखेंगे आप, तो जापान में देखेंगे तो आधार का जो पिरामिड है वो संकरा है, ठीक है। आधार का पिरामिड कैसा है, संकरा है। तो आधार का पिरामिड संकरा है तो इसका मतलब है आधार मतलब नीचे की तरफ क्या होता है, कम आयु वर्ग के लोग होते हैं, बच्चे होते हैं जो नवजात बच्चे होते हैं। तो आधार का पिरामिड अगर संकरा है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर जन्म दर जो है वो कैसी है, कम है। लोगों का जन्म, बच्चों का जन्म कम संख्या में हो रहा है। और आप ऊपर भी देखेंगे, आप यहाँ से देखिए 50 से ऊपर देखिए, 50 से 54 बहुत ज़्यादा जनसंख्या है, 55, 59, 60, 65 और 69 तक, 65 से 69 या 70 साल तक के लोगों की संख्या का वर्ग यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे। इस वाले बीच को आप देखिए, ये वाला जो मिड वाला एरिया है, तो ये 40 से लेकर के 70 वर्ष की आयु के लोगों का क्षेत्र है। तो यहाँ पर देखेंगे ये हिस्सा काफ़ी बड़ा है इस पिरामिड में, मतलब जापान जो है इसको वृद्धों का देश भी कहा जाता है, मतलब सबसे ज़्यादा एज्ड व्यक्ति जापान में ही पाए जाते हैं। जापान के लोगों की जो औसत आयु है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह का जो पिरामिड बनता है कि मतलब नीचे से भी सकरा है, आधार इसका सकरा है और ऊपर से भी जो है वो सकरा है, तो क्या है, कम जन्म दर, कम मृत्यु दर, यहाँ पर जन्म की दर भी कम है और लोग मरते भी जो है बहुत लंबी आयु में जाकर के हैं। तो इस तरीके से जो वृद्ध वाला क्षेत्र है, मतलब कम या उच्च कह सकते हैं उच्च आयु वाला जो वर्ग है, 40 से लेकर के 70 आयु वर्ष के बीच के जो लोग हैं वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो इसी इसीलिए जापान में अगर देखें तो वृद्ध जनसंख्या की जो है वो अधिकता पाई जाती है, ठीक है। तो ये हो गया आज का सेशन। आशा करता हूँ आज का क्लास आपको पसंद आया होगा और आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव भी रहा होगा। इसी तरह की क्लासेस आपको मिलती रहेंगी लगातार। इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। एक और चीज़ के जो रिवीजन है पिछली क्लासेस का वो ज़रूर करते रहें कि अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो आपका पढ़ने का कोई भी फ़ायदा आपको नहीं होगा, बिल्कुल भी आपको ये चीज़ें लाभदायक आपके लिए नहीं रहेंगी। तो रिवीजन ज़रूर करते रहें, पिछली चीज़ों को बढ़िया तरीके से रिवाइज करते रहें। आज एट्थ क्लास तक का जो अपना मटेरियल है, सिक्स सेवेंथ एट्थ तीनों बुक हमारी समाप्त हो चुकी हैं। नाइन्थ क्लास की वीडियोस जो हैं वो आपको कल से मिलने लग जाएंगी और नाइन्थ क्लास से आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना है, क्योंकि ये वो स्टेज है नाइन्थ क्लास, अब आप एडवांस मोड में आ जाएंगे, आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग सिक्स सेवन्थ एट से डेवलप हो चुकी होगी। नाइन्थ क्लास से जब आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको चीज़ें थोड़ी एडवांस मोड में देखने को मिलेंगी और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको नाइन्थ से देखने को मिलेंगी। तो नाइन्थ से जब आप पढ़ेंगे तो और उसको डीपली पढ़ेंगे हम, और अच्छी तरीके से और सहजता के साथ में आराम आराम से चीज़ों को देखेंगे। तो फिर मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।